इस घोर कड़्युप में इनसान मतलब परस्त हो गया है, स्वार्थी हो गया है, गर्जी हो गया है अपने मतलब से मतलब है, अगर मतलब हल नहीं होता, गर्ज पूरी नहीं होती तो तू कौन और मैं कौन गर्ज पूरी होती है, तो लोग दोस्ती मितरता बनाते देर नहीं करते हैं इस घोर कड़्युप में ऐसा समाया है, कि जब तक बच्चे को गर्ज है, तो माँ की बाप की कदर करता है जैसे अपने पाउं पे थोड़ा खड़ा हो जाता है, तो वो कड़्युगी बेटा माँ और बाप को घर से निकाल देता है ये है खुदगर्जी की मिसाल, शायद इससे बड़ा खुदगर्ज कोई हो नहीं सकता तो इसलिए अपने अंदर की खुदगर्जी को मिटा डालो, अपने अंदर की इस बुरी भावना को हटाओ, पर आदतें बदली जाना कोई मामूली बात नहीं है मना रे तेरी आदत ने कोई बदलेगा हरी जन सूर, चोर जुआरी क्या बदलेंगे, ये तो माया के मजदूर, मना रे तेरी आदत ने कोई बदलेगा हरी जन सूर मन की आदत को बदलना शूरविर योधा का काम है या कोई हरी का जन उस परंबिता परमात्मा का भगत जो उससे बेंद्धा प्यार करता हो जो उसकी भगती में लीन हो वो अपनी आदतों को बदल देता है लेकिन आम इनसान लोबी लालची है ठगी बेमानी काम बाशना करो दलो मों अंकार में फसा हुआ मन माया के चक्र में उल्जा हुआ अपने मन की आदत को नहीं पढ़ सकता ना पढ़ सकता है ना बदल सकता है जैसी जिसको आदत पढ़ जाए भगत बदल सकते हैं शूर्वीर योधा बदल सकते हैं जो मालिक से प्यार करते हैं और बुरी आदत को कोई बदल नहीं सकता तो सतसंग में अगर आप आओगे सतसंग में नाम गुरु मंतर मिलता है उसका अभ्यास करोगे तो आप अपनी बुरी आदतों को बदल डालोगे और हमेशा शान्ती चेहन परमानंद से जीवन गुजारना शुरू कर दोगी जिनके अंदर परमानंद होता है जिनके अंदर सुक शान्ती लज्जत होती है उन्हें जिन्दगी में कभी पतजड का मौसम नहीं आता हमेशा बहार बनी रहती है तो आपका जीवन सुख में हो, आपके जीवन में बहार हो, इसके लिए अती जरूरी है कि आप प्रभू का नाम जपा करें, प्रभू के नाम का सुमरन किया करें, भक्ति अबादत किया करें, क्योंकि प्रभू का नाम ही सुखों की खान है, प्रभू का नाम ही सुख शानती देता है प्रभु का नाम परमानंद देता है तो इसलिए लेटके बैठके काम दंदा करते हुए आप सुम्रन किया करो आप मालिक से मालिक को मांगा करो ताकि आपके तमाम खुश्यां पूरी हो और आप मालिक किरपा द्रिस्टे के काबिल बंदे चले जाएं